Hello friends, ALKA SARDA channel से आप सबका फिर से स्वागत करती हूँ मैं। और आज हम बनाने जा रहे हैं घर में शुद्ध देसी घी, वो भी दानेदार और बिल्कुल आसान तरीके से। वैसे तो मार्केट में बहुत से घी मिलते हैं और तरह तरह की वैरायटी के घी मिलते हैं, लेकिन मैंने सोचा कि क्यों ना अपना देसी शुद्ध घी घर पे ही बनाया जाए और मलाई से वो भी कम समय में और नई तरीके से। तो चलिए हम अपना देसी घी बनाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए मैंने ये भारी तले का कटोरा लिया है और ये जो मेरी मलाई है ये सात दिन की मलाई मैंने ली है फ्रेंड। और हर दिन जब मैं इसमें मलाई डालती हूँ तो मैं इसमें एक चम्मच टेबल स्पून जो है अपना दही डाल देती हूँ ताकि और सात दिन में मेरी ये मलाई बन जाती है। तो इसमें मैं क्या करूँगी कि मैं आपको ये बाद में बताऊँगी कि मैं इसमें दही क्यों डालती हूँ। तो देखिए, जब मेरे को आपको मलाई बनानी हो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं यही टिप्स दूँगी कि जब भी आप, जिस दिन आप मलाई बनाएं उस दिन आप मलाई को अच्छे से पाँच से छः घंटे के लिए बाहर निकाल के रख दें ताकि ये रूम टेम्परेचर में आ जाएगी और ये सॉफ्ट हो जाएगी और स्मूथ हो जाएगी। फिर हमें इसे एक डायरेक्शन में, मैं अब इसको धीरे धीरे फेंटूँगी। इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता और ये बहुत ही आसान तरीके से मैं इसको बनाऊंगी। और मलाई से मैंने यहाँ पे अपना बटर बनाया है, बटर मिल्क बनाया है और घी भी बनाऊंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको एक टिप दूंगी कि आप इसको एक ही डायरेक्शन में फेंटिए। पाँच मिनट हमको इसको फेंटना है, ये देखिए, और एक ही डायरेक्शन में थोड़ा तेज़ी से हमें फेंटना है ताकि जो हम, क्या होगा कि हमारे मलाई से जो मक्खन है वो ऊपर आ जाएगा। तो देखिए इस तरह से मैं इसको फेंटती जा रही हूँ और ये देखिए मेरा मक्खन निकलना भी शुरू हो गया है। यहाँ पे देखिए, इसीलिए फ्रेंड मैंने आपको बोला कि ये जो आप मोटे तले की बर्तन लीजिए इससे, और एक फ्लैट आप अपना इस पे जो स्लैब होता है उस पर भी रख सकते हैं। और अगर आप नीचे बैठ सकते हैं तो फ्रेंड्स नीचे बैठ के आसानी से आप किसी भी चम्मच, सर्विंग स्पून या मथनी से इसको मथ सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने आधा ग्लास के करीब मैंने चिल्ड वाटर लिया है और वो मैं इसमें डाल दूँगी और फिर पाँच मिनट और चलाऊँगी इसको मैं। मैंने यहाँ पे गर्मी के दिनों में, यहाँ पे आप गर्मियों के दिनों में चिल्ड वाटर लीजिए और जाड़ों में आप इसको पानी को कुनकुना करके ले सकते हैं।
और ये देखिए फ्रेंड्स, हमें बस यहाँ पे मेन बात का यही ध्यान रखना है कि एक ही डायरेक्शन में हमको अपनी चम्मच को या मथनी को चलाना है और बहुत आसानी से ये हमारा टेक्निक काम करती है और ये हमारा मक्खन निकल आता है ऊपर। थोड़ी देर में आप देखेंगे फ्रेंड्स, ये पूरा एक गोला सा बन के ऊपर आ जाएगा और पूरा मक्खन हमारा ऊपर आ जाएगा और नीचे बटर मिल्क रह जाएगा। ये देखिए, इसने आना शुरू कर दिया है और ये जो नीचे है ये मेरा बटर मिल्क है। तो मैंने बटर में अपने मलाई में दे दही डालने को इसलिए कहा क्योंकि फ्रेंड्स जैसे जैसे हम इसमें दही डालेंगे तो थोड़ा हमारा खट्टा आ जाएगा और वो बटर मिल्क हमारा बहुत मलाई में बिल्कुल मलाईदार टेस्टी बटर निकल के, मिल्क निकल के आता है। मैं यहाँ पे आपको ये टिप दूँगी कि आप हफ्ते भर की ही मलाई को आठवें दिन निकाल के इसका बटर घी या बटर मिल्क बना लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स, या आधा ग्लास और मैंने इसमें पानी डाला है चिल्ड, क्योंकि अभी मेरे को और इसमें मक्खन निकालूँगी मैं इससे। और फिर हम इसको वैसे ही प्रोसेस में चलाएँगे जिस तरह से मैंने पहले चलाया था। और मात्र पंद्रह मिनट में आप मेरे देखेंगे कि मेरा बटर मिल्क, बटर एंड घी तीनों बन जाएँगे। ये देखिए, इस तरह से आप चलाएँगे तो ना आपको हाथ को प्रेशर देना पड़ेगा और ना ही आपको मिक्सी की ज़रूरत पड़ेगी और बर्तन भी कम यूज़ होंगे। ये देखिए मेरा बटर बिल्कुल ऊपर आ गया। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत आसान तरीके से ये मेरी घी बनाने की तरीका मैं आपके सामने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। पाँच मिनट मैंने पहले चलाया, पाँच मिनट में बाद में चला रही हूँ। तो दस मिनट में मेरा ये घी बन के, सॉरी ये बटर मक्खन बन के बाहर आ जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए फिर मैंने वही प्रोसेस शुरू किया है और इसमें बस थोड़ा सा छिटकते हैं इधर उधर मक्खन गिरेगा, लेकिन आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए, आराम से ये साफ़ हो जाएगा। और इस तरीके से आप अपना देसी मक्खन, घी और बटर तीनों, बटर मिल्क तीनों आप अपना घर में बना सकते हैं। ये देखिए, अब मैंने यहाँ पे एक भगोने में ले लिया है इसको। सारा बटर जो मेरा गोला, आप चाहें तो हाथ से भी निकाल सकते हैं या किसी सर्विंग स्पून से भी ले सकते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए कितना अच्छा मक्खन निकल के आया है यहाँ पे और बिल्कुल कम समय में फ्रेंड्स। ये देखिए, मैं यहाँ पे सारा शिफ्ट कर लूँगी अपना मक्खन को।
हमको इसको ज़्यादा दिन मलाई को फ्रिज में नहीं रखना है। मैं बार बार आपसे ये अनुरोध करूँगी कि एक हफ़्ते की मलाई का आप ये बना लीजिए, क्योंकि ज़्यादा रखने से ये हमारी मलाई कड़वी हो जाएगी, क्योंकि इसमें दही हम एक चम्मच, जब हम मलाई डालते हैं डब्बे में, तभी हम एक चम्मच इसमें आप दही डाल दीजिए तो ये आपको तीनों चीज़ें मिल जाएँगी इसमें। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये जो दूध दूध जैसा है, ये मेरा बटर मिल्क निकला है और बिल्कुल ताज़ा बटर मिल्क आ गया है यहाँ पे। आप इसको किसी भी डिश में यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो आप इसको जीरा और ही पिसा भुना जीरा, काला नमक डाल के एक ऐसा मट्ठा मिला के आप पी सकते हैं। और चाहे तो आप इसको कड़ी और दही के आलू बनाने में यूज़ कर सकते हैं। किसी भी मेथड से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये है मेरा शुद्ध बटर मिल्क। तो अब मैं इसको दूसरे ग्लास में निकाल लूँगी। और ये देखिए पूरा एक फ्रेंड पूरा भर के ग्लास मेरा ये बटर मिल्क निकल आया है। तो यहाँ पे आपने देखा फ्रेंड दस मिनट में हमने क्या निकाला है कि हमारा बटर ये पूरा आधा कटोरा भर के निकला है और ये हमारा बटर मिल्क बन गया है मलाई से। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मेरे को तो बटर की ज़रूरत नहीं है तो मैं इसका घी बना लूँगी और अगर आप चाहें तो इसका आधा घी आप बना के रख सकते हैं और आधा बटर आप अपने डेली कंज्यूम में यूज़ कर सकते हैं जिसके आप पराठे बना लीजिए या किसी और चीज़ में आप यूज़ कर सकते हैं इसको। अब यहाँ पे वही प्रोसेस चलेगा फ्रेंड, यहाँ पे हम इसको कंटिन्यूटी में चलाएँगे क्योंकि हमारा बटर है, बटर हो जाता है लाइट बनने के बाद में तो ये गैस में तेज तेज़ गैस पे करेंगे तो ये एकदम से नीचे लग जाएगा। तो हमें गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और इसे कंटिन्यूटी में तब तक चलाना है जब तक कि ये आराम से मिल ना जाए। तो हमें इसे कंटिन्यूटी में चलाते रहेंगे। अब ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसने थोड़ा सा अपना टेक्सचर चेंज किया है और थोड़ा ऑयली ऑयली घी ऊपर आने लग गया है। गैस इस समय मेरी मीडियम रहेगी फ्रेंड्स और हमें तब तक चलाना है इसको जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है। और थोड़ी देर में आप देखेंगे कि बिल्कुल दानेदार घी ऊपर आ जाएगा। इसे हमें कंटिन्यूटी में चलाना है जब तक कि अभी देखिए नीचे बटर का गुठला है, ये थोड़ा इसका टेक्सचर हार्ड हो गया है। अब देखिए यहाँ पे, और अगर इस समय अगर हम साइड्स के इसको स्क्रब नहीं करेंगे तो ये साइड से लग, लगने का डर है। अब इसमें देखिए मेरा बॉयल आ चुका है और इसने अपना घी घी ऊपर आने लग गया पकने के बाद में। ये देखिए यहाँ पे हम लो और मीडियम गैस पे इसको पकाएंगे और इसको कंटिन्यूटी में चलाते रहेंगे। और जब ये घी थोड़ा ऊपर आ जाएगा पक के, तब हम क्या करेंगे कि हम इसका अपना जो कंटिन्यूटी है चलाने की थोड़ा कम कर देंगे और गैस को मीडियम करके इसको पकाएंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। ये देखिए फ्रेंड्स, अभी ये मेरा शुद्ध घी ऊपर आ रहा है इसी तरह से फ्रेंड्स हम अपना एक ही मलाई से हम अपना तीन चीज़ें बना सकते हैं। अभी मुश्किल से मुझे पाँच मिनट हुए हैं इसको चलाते हुए और यहाँ पे हम गैस को अब थोड़ा तेज़ कर देंगे क्योंकि हमारा ये अच्छे से मिक्सअप हो गया और दानेदार जो इसके अंदर जो है, ये देखिए दाने दाने से ऊपर आ गए हैं घी के, ये देखिए, और ये हमारा दानेदार घी बनना शुरू हो गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, पूरा देसी शुद्ध घी ऊपर आ गया है। वैसे तो फ्रेंड्स हम हर कोई मलाई बनाता है, मलाई से घी बनाता है, लेकिन होता जनरली क्या है कि हम मलाई को ऐसे ही पका के बनाते हैं तो इसमें जो भूसी होती है, जो हम जिसको हम मावा कहते हैं, वो ज़्यादा तादाद में निकलता है और घी बहुत कम निकलता है। इस प्रोसेस से आप अगर बनाएँगे घी तो इसमें आपको बटर मिल्क भी मिलेगा, बटर भी मिलेगा और घी भी मिलेगा, और वो भी घर का देसी शुद्ध गाय का घी मिलेगा आपको फ्रेंड्स। और इसमें बिल्कुल भी मेहनत नहीं पड़ती है, फटाफट मैंने पंद्रह मिनट में इसको बना लिया तीनों चीज़ों को। अब ये देखिए फ्रेंड्स, अब इसने गोल्डन गोल्डन होना शुरू हो गया है। हम इसको और थोड़ा पकाएँगे और इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी आने लग गई है। लेकिन अभी इसमें जो दाने दिख रहे हैं फ्रेंड्स, इनको भी पकाना ज़रूरी है। ये हमारी मावा है जो मलाई के साथ में आती है, ये मलाई ही होती है फ्रेंड्स। और ये अगर अभी इस समय हम नहीं चलाएँगे तो ये नीचे लग जाएगी और फिर वो हमारा घी काला हो जाएगा। बस यहाँ पे थोड़ा पेशेंस हमको चाहिए होता है कि हमें इसको कंटिन्यूटी में चलाना है और गैस की हीट को कम ज़्यादा करते रहना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो दानेदार दिख रहे हैं आपको फ्रेंड्स, इसको हम पकाएंगे थोड़ा, पाँच मिनट और पकाएंगे और आप देखेंगे इतना शुद्ध घी आपको मिलेगा, और वो भी कम मेथड में, कम समय में और बिल्कुल आसान मेथड से। यहाँ पे आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी और हमारा शुद्ध घी अच्छी तादाद में निकल आएगा। हफ्ते भर की मलाई से आपने देखा मक्खन के कितना निकला है और घी आप देखिए ये आ गया ऊपर, और बटर एक ग्लास हमको मिल गया है। तो हमको क्या चाहिए, हफ्ते हफ्ते अगर हम ये तीनों चीज़ें निकाल लें तो शुद्ध देसी घी में हम अपने परिवार को ताज़ा घी खिला सकते हैं, ताज़ा बटर बना के पिला सकते हैं और मक्खन तो मिल ही रहा है फ्रेंड्स। ये देखिए अभी इसमें ये जो मलाई मलाई सा बचा है नीचे, इसको मैं और थोड़ा सा जलाऊंगी और यहाँ पे फ्रेंड्स मैं थोड़ी गैस को तेज़ कर दूंगी क्योंकि ये जो है इसको हमें पकाना है, इसको हमें थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन करना है। घी तो हमारा पूरा ऊपर आ गया है और ये बिल्कुल सूख के पाउडर जैसा मावा निकल आएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा घी बिल्कुल तैयार होने वाला है। और इस समय फ्रेंड्स अगर आप बनाएँगे तो आपको इसकी स्मेल बिल्कुल देसी शुद्ध घी की तरह की लगेगी। ये देखिए ऑलमोस्ट मेरा हो चुका है, बस मैं दो तीन मिनट के लिए और इसको पकाती हूँ। इस समय फ्रेंड्स अपनी गैस को थोड़ा मीडियम पे ही लिखिएगा, लो बिल्कुल मत करिएगा, क्योंकि वो लो करने से फिर नीचे लगने का डर रहेगा। और मीडियम में वो धीरे धीरे एक समान सब तरफ़ से जब आँच लगेगी तो अच्छे से ये पक जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा शुद्ध देसी घी पूरी तरह से पक चुका है। अब मैं गैस को ऑफ़ कर रही हूँ और अभी गैस ऑफ़ करने के बाद भी हम इसको तो हमारा घी बिल्कुल गर्म है तो इसको हम थोड़ा चलाएँगे। देखिए ब्राउनिश गोल्डन होने लग गया है, तो थोड़ी देर हम इसको चलाएँगे ताकि इसके अंदर से जो हीटिंग पार्टिकल्स हैं वो थोड़ा अलग हो जाए। अब ये देखिए फ्रेंड्स, ये छन्नी मैंने ली है और ये कटोरे में ऊपर से मैं ये घी निकाल लूँगी। सारा घी मैं इसी तरह से निकाल लेती हूँ। और फ्रेंड्स देखिए कितनी एक हफ्ते की इसमें कितना घी निकला है, ये देखिए फ्रेंड्स। और यहाँ पे जो छन्नी में मेरा जो है, अभी इसके अंदर जो ये जो मावा बच गया है, इसको भी मैं थोड़ा दबा दबा के इसमें से घी निकाल लूँगी। और फ्रेंड्स ये मावे को बिल्कुल मत फेंकिएगा, ये बहुत ही अच्छा होता है, इससे अच्छी मिठाई बनती है। ये देखिए ऐसे दबा दबा के हम निकाल लेंगे सारा घी अपना। और ये देखिए इसकी भूसी कितनी कम निकली है, कितनी कम मलाई, और वो जली भी नहीं है। और यही अगर हम मलाई को सिंपल अगर गैस पे घी बनाते तो वो पूरी काली हो जाती है, फिर वो कोई यूज़ नहीं रहती है। इसका बहुत तरह से यूज़ कर सकते हैं आप, चाहे तो इसको आटे, इससे आटा मार के अच्छे टेस्टी पराठे बना सकते हैं, या फिर पराठे पूरी जो भी आप बनाना चाहें इससे बना सकते हैं। ये देखिए ये निकला ही है यहाँ पे। और इसको और भी चीज़ों में मिठा अच्छी मिठाई बना सकते हैं आप, इसको यूज़ कर सकते हैं। और सब्जी में जो ग्रेवी होती है उसमें भी आप इसको डाल के बना सकते हैं, तो शुद्ध घी की आपकी सब्जी बन जाती है। देखिए इतनी क्वांटिटी में ये मेरा शुद्ध देसी गाय का घी निकला है। और ये जो है इसका मावा निकला है। देखिए फ्रेंड्स, इसका यूटिलाइजेशन मैंने आपको बताया है। आप जब कभी भी मसाले वाली प्याज वाली सब्जी बनाएं तो मसाला जब भूनते हैं उस समय इसमें थोड़ा सा इसको मिक्स कर दीजिए, तो आपकी ग्रेवी भी थोड़ी अच्छा टेक्सचर हार्ड बनेगी और बहुत अच्छा टेस्ट आएगा।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरा बटर मिल्क भी तैयार है, बटर भी तैयार है और इसके साथ ही साथ हमारा दानेदार बिल्कुल येलो कलर का, ब्राउनिश कलर का गोल्डन घी भी घर का तैयार है। तो है ना ये रेसिपी बिल्कुल अच्छी, अपने घर में शुद्ध घी बनाने का सही तरीका। अगर आपको ये मेरी रेसिपी घी बनाने का सही तरीके की पसंद आती है तो आप घर में इसे बनाइएगा और आप अपने अनुभव मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा ये घी बनाने का तरीका। बिल्कुल इसमें आपके ना हाथ गंदे हुए, ना मिक्सी का यूज़ हुआ है, बस एक बर्तन ही यूज़ हुआ है और आपका फटाफट अच्छा तादाद में घी तैयार हो गया है। तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आती है तो आप इसे प्लीज़ अपने घर में इसी तरीके से घी निकालिएगा और आप मुझे अपने कमेंट्स बताइएगा, लाइक शेयर एंड कमेंट्स करना मत भूलिएगा। Thank you friends, have a nice day.